Hello everyone, welcome back to our channel future study. ये वीडियो मोस्ट इम्पोर्टेंट होने वाली है BA Programme के स्टूडेंट के, जो कि सेमेस्टर फोर स्टूडेंट है, DUSOL Regular NCWEB college student है। सेमेस्टर फोर में जो आपकी हिस्ट्री सब्जेक्ट है, इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन विद आंसर आपको इस वीडियो में हम बताने जा रहे हैं। और ये क्लासेस हमारी जो होने जा रही है एट क्लासेस है। इससे पहले हमने सेवन क्लासेस कंप्लीट करा चुके हैं, आपने नहीं देखा तो देख लीजिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। यहाँ पर हम वही क्वेश्चन लेते हैं जो कि नाइन्टी परसेंट चांस होते हैं आपके क्वेश्चन पेपर में आने के। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन विद आंसर है, तो देख सकते हैं जो हमने यहाँ पर क्वेश्चन लिया है ये आपके सामने देखिए, इसका आंसर आपको हम कंप्लीट इस वीडियो में बताएंगे। सबसे पहले देखिए, प्रलेखन से आप क्या समझते हैं? अभिलेखागार और अथवा संग्रहालयों में प्रलेखन की प्रक्रिया का वर्णन कीजिए। तो सबसे पहले इसमें प्रलेखन से आप समझते क्या है, फिर जो अभिलेख होते हैं, जो म्यूजियम होती है, इनमें जो प्रलेखन की प्रक्रिया क्या होती है उसका वर्णन करना है। ठीक है, क्वेश्चन आपको समझ में आ गया, आंसर हम आपको बताते हैं। इसमें दो टाइप से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, या अलग से भी पूछा जा सकता है, तो आपको ध्यान रखना है। ठीक है, आंसर यहाँ से देखिए, जो प्रलेखन होते हैं ना उसे दस्तावेजकरण भी कहा जाता है, कि मतलब कि जो कि आपके लिखे हुए होते हैं शब्द, वो जो आपके कॉपी में जो आप कह सकते हैं फाइलें होती है उसे भी कहा जा सकता है प्रलेखन जो लिखे जाते हैं। ठीक है, अब ये हाथ से भी लिखे जा सकते हैं, लेकिन इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से भी लिखे जा सकते हैं, जैसे कि इंटरनेट के द्वारा भी आपको देखने में आता है कि कुछ नोट्स एंड कुछ टॉपिक लिखे हुए होते हैं। तो आपको समझ में आया। तो यहाँ देखिए, दस्तावेजकरण किसी विशेष वस्तु, विषय या विषय के बारे में जानकारी के लिखित या इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड बनाने या बनाए रखने और साझा करने की प्रक्रिया है। तो जो प्रलेखन क्या होता है, तो जो किसी विशेष वस्तु होती है, विषय होते हैं, उसके बारे में आपको जानकारी को लिखने इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से भी लिखे जा सकते हैं और रिकॉर्ड जो बनाए रखते हैं उसे साझा करते हैं, एक दूसरे को शेयर करते हैं, उस प्रक्रिया को ये कहा जाता है। ठीक है, यह विभिन्न रूप ले सकता है, इसके जो अलग-अलग प्रकार होते हैं अलग-अलग रूप ले सकता है, जैसे उपयोगकर्ता के द्वारा ले सकता है, तकनीकी ले सकता है, जो तकनीकी में परिवर्तन होती है, परियोजना, योजना, सिस्टम, आलेख या प्रक्रिया, ये कार्य प्रवाह, ये सभी रूप ले सकता है। ठीक है, दस्तावेजकरण उन व्यक्तियों के लिए एक संदर्भ मार्गदर्शिका के रूप में कार्य करता है जिन्हें किसी विशेष प्रणाली, प्रक्रिया, उत्पादन को समझने, उपयोग करने की आवश्यकता होती है। तो ये जो रिकॉर्ड है, जो आप कहते हैं प्रलेखन, उस व्यक्तियों में मदद करता है कि जो कि एक विशेष कार्य कर रहे हैं या किसी चीज़ को उपयोग कर रहे हैं, उसको समझने के लिए, उनकी प्रक्रिया को जानने के लिए, उनके लिए मदद करता है। ये समय के साथ उत्पादन या प्रक्रिया के विकास को ट्रैक करने में मदद करते हुए सिस्टम या प्रोजेक्टर में किए गए परिवर्तन का इतिहास भी प्रदान कर सकता है। तो जो भी सिस्टम होते हैं, प्रोजेक्टर होते हैं, उनमें जो भी परिवर्तन होते हैं उन सब में भी मदद करता है उनकी जानकारी को प्राप्त करने में।
कला और भारत के अतीत की व्याख्या सर्वोत्तम दस्तावेजकरण संग्रह और भारत के अतीत को समझने की दृष्टि से कलाकृतियों की क्षमता को उन्नीसवीं शताब्दी के ब्रिटिश पुरावेशों द्वारा अच्छी तरह से सहारा गया था। तो जो उन्नीसवीं शताब्दी उसमें जो कलाकृतियाँ होती है उनकी जो क्षमता के बारे में आप जान भी सकते हैं, उनको अच्छी तरह से सहारा भी गया था, उसके बारे में अच्छी तरह से अवधि के बारे में जान सकते हैं। भले ही इस अवधि के दौरान भारतीय इतिहास और लिखित रिकॉर्ड के माध्यम से संस्कृति को समझने के लिए कदम उठाए जा रहे थे। तो इसमें ये भी एक फ़ायदा इससे ये हुआ कि जो भारतीय संस्कृति होते हैं ना, उनके बारे में भी समझने के लिए, उनके इतिहास की जानकारी प्राप्त करने के लिए कदम उठाए गए थे कि जो पुराने ज़माने के जो लेख लिखे होते हैं, प्रालेख लिखे होते हैं, उनको देखा गया, समझा गया कि पुराने ज़माने की संस्कृति क्या है, उसे कैसे समझा जा सकता है इसके माध्यम से। तो ये तो आपको समझ में आ गया, यहाँ तक था जो प्रालेखन से आप क्या समझते हैं। क्वेश्चन आए या आपका क्वेश्चन इस टाइप से भी आ सकता है, प्रालेखन की जगह ये भी वर्ड आपको लिख के आ सकता है कि इससे आप क्या समझते हैं, तो यही पॉइंट लिखना है। समझ में आ गया आपको। एंड इसका जो नेक्स्ट टॉपिक बनता है, नेक्स्ट क्वेश्चन भी आपके पेपर में आ सकता है, जो अभिलेखागार में प्रालेखन, मतलब कि जो अभिलेख के अकॉर्डिंग प्रालेखन के बारे में आपको बताना है, इसकी भूमिका के। तो यहाँ देखिए, अभिलेखागार ऐतिहासिक दस्तावेजों और अभिलेखों की भंडार है जो अनुसंधान, शिक्षा और इतिहास के संरक्षण के लिए सूचना के मूल्यांकन स्रोतों के रूप में काम करते हैं। तो इसके द्वारा जो प्रालेखन होते हैं, अभिलेख होते हैं, इनके भंडार होते हैं, और ये पता है किस लिए काम करते हैं, जो इतिहास में जो शिक्षा है ना, उसकी सूचना के मूल्यांकन के स्रोतों के बारे में जानने की कोशिश करते हैं, उनके लिए काम करते हैं। तो एक एक पॉइंट करके यहाँ देखेंगे, जैसे कि आपको यहाँ फर्स्ट पॉइंट दिख रहा है कैटलॉगिंग। कैटलॉगिंग एक अभिलेखागार में प्रत्येक आइटम का रिकॉर्ड बनाने की प्रक्रिया है। इस रिकॉर्ड में शीर्षक, लेख, दिनांक और आइटम का संक्षिप्त विवरण शामिल होना चाहिए। तो इसमें फर्स्ट पॉइंट आपको जैसे कि यहाँ दिखा है ब्लू कलर से और ब्लैक कलर से, तो इसी टाइप से एक्सप्लेन कीजिएगा पेपर में, ठीक है। तो ये क्या होता है, तो ये जो ये आइटम बनाने की एक प्रक्रिया होती है जिसमें रिकॉर्ड रखा जाता है और इसमें क्या क्या जो दिन होता है, लेखक होता है, उसके आइटम के बारे में संक्षिप्त वितरण किया जाता है कि इसमें क्या चीज़ है। सेकेंड पॉइंट है वर्गीकरण। वर्गीकरण एक व्यवस्थित योजना के अनुसार संग्रह में वस्तुओं को व्यवस्थित करने की प्रक्रिया, ये संबंधित सामग्रियों को खोजने और उन्हें आसानी से खोजने में मदद करता है। तो जो इसमें ये क्या होता है, जो एक व्यवस्थित तरीके से किसी भी चीज़ का वर्णन किया जाता है, उसकी योजनाओं के बारे में जाना जाता है, उसकी वस्तुओं के बारे में जाना जाता है, और इसमें ये होता है जो सामग्री होती है ना, उनको खोजने में इससे आसानी होती है और इससे मदद मिलती है, ठीक है। थर्ड पॉइंट है इसका परिरक्षण।
परिलक्षण दस्तावेजों और अभिलेखों को क्षति या गिरावट से बचाने की प्रक्रिया है। तो मतलब ये परिलक्षण क्या होता है, तो जो कि नुकसान से बचाने की एक प्रक्रिया होती है, ठीक है। इसमें उचित भंडार, निगरानी और पर्यावरण नियंत्रण के उपाय शामिल है। तो इसमें जो उचित भंडार होते हैं, जो निगरानी में काम किए जाते हैं और पर्यावरण के जो नियंत्रण होते हैं उन पर जो अपना प्रयोग करते हैं उनके उपयोग शामिल होते हैं, ठीक है। फोर पॉइंट है जो आपका परिगहन। परिगहन संग्रह के संग्रह में नई सामग्री प्राप्त करने और रिकॉर्ड बनाने की प्रक्रिया है। तो इसमें होता है कि जो नई नई सामग्री को प्राप्त किया जाता है और रिकॉर्ड बनाया जाता है। इसमें प्रत्येक वस्तु को एक विशेष पहचान संख्या निर्देश करना और उसके कदम या स्रोतों को रिकॉर्ड बनाना शामिल है। तो इसमें जो नई नई चीज़ों के बारे में जानकारी पहचान की जाती है, उनके जो रिकॉर्ड बनाए जाते हैं और उनको स्रोतों का निर्माण किया जाता है, ठीक है। और इसका जो फाइव पॉइंट है, फाइल्डिंग एक्ट्स। फाइल्डिंग एक्ट्स ऐसे दस्तावेज होते हैं जो किसी अभिलेखागार के संग्रह की सामग्री का वर्णन करते हुए स्रोतकर्ताओं और संग्रह की होर्डिंग्स के बारे में जानकारी प्रदान करते हैं और संग्रह को मार्गदर्शित करने में उनकी सहायता करते हैं। तो जो इसमें इससे ये होगा कि जो उनकी मार्गदर्शन दिखाते हैं, उनकी सहायता करते हैं, स्रोतकर्ता होते हैं, उनकी जानकारी को देखते हैं, परखते हैं कि सही है गलत है, उसमें करते हैं। इसके बाद सिक्स पॉइंट है डिजिटलीकरण। डिजिटलीकरण डिजिटलीकरण एनालॉग सामग्री को डिजिटल स्वरूप में परिवर्तन करने की प्रक्रिया है। यह नाजुक सामग्रियों को संरक्षित करने और उन्हें व्यापक दर्शकों के लिए सुलभ बनाने में मदद करते हैं। तो जो इस इसके अकॉर्डिंग ये होता है ना कि जो नाजुक हल्की सामग्री होते हैं उनको एक प्रक्रिया के रूप में उनको सामग्री में मदद करते हैं, उनके दर्शकों के सामने लाते हैं और सुलभ मतलब एक अच्छी तरह से बनाने में उनको मदद करते हैं। इसका नेक्स्ट पॉइंट है मेटा डेटा। मेटा डेटा किसी वस्तु के बारे में वर्णनात्मक जानकारी है जो उसकी पहचान और पुनर्प्राप्ति में मदद करती है। इसमें वस्तुओं के का शीर्षक, लेखन तिथि और विषय जैसी जानकारी शामिल है। तो इसमें क्या होता है कि जैसे कि आपको किसी चीज़ के बारे में जानकारी प्राप्त करनी हो या उसका वर्णन करना हो तो उसकी पहचान करते हैं, उनको पुनः प्राप्ति में मदद कर सकते हैं, दोबारा से उसे प्राप्त किया जा सकता है। और इसमें जो लेखक होते हैं, उसकी तिथि होती है, उसके विषय होते हैं, उन सभी के बारे में जानकारी शामिल होती है। तो देख सकते हैं यहाँ पर लास्ट पॉइंट है, समग्र रूप से एक संग्रह के संग्रह की अखंडता और पहुंच को बनाए रखने के लिए प्रभावी प्रलेखन महत्वपूर्ण है। तो ये प्रलेखन महत्वपूर्ण है किसी भी चीज़ को बनाए रखने के लिए। तो यहाँ पर अभिलेख के बारे में पता चला। अब ये देखिए यहाँ से इसका नेक्स्ट क्वेश्चन कह सकते हैं या नेक्स्ट टॉपिक कह सकते हैं। जैसे कि आपको दिख रहा है संग्रहालयों में प्रलेखन की इसकी भूमिका के बारे में आपको बताना है। इस क्वेश्चन के अंदर ये क्वेश्चन आपसे अलग से भी पूछा जा सकता है या उसी में अटैच होकर भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो आप समझ जाइएगा। तो देखते हैं इसका आंसर हम यहाँ से।
दस्तावेजीकरण संग्रहालयों का एक अनिवार्य पहलू है, क्योंकि यह मूल्यांकन, ऐतिहासिक और सांस्कृतिक कलाकृतियों के संरक्षण और साझा करने की अनुमति देता है। एक अच्छी तरह से प्रलेखन संग्रहालय संग्रह अतीत में अंतर्दृष्टि प्रदान कर सकता है, वर्तमान शोध को सूचित कर सकता है और भविष्य की पीढ़ियों को प्रेरित कर सकता है। तो ये क्या होता है? तो सबसे पहले आपको एक जो अच्छी दस्तावेज होते हैं ना, जो आपकी सांस्कृतिक, ऐतिहासिक जो कलाकृति है उन सभी में उनकी मदद करता है, उनकी अनुमति देता है। और ये जो प्रालेखन होते हैं इसको अतीत की जानकारी के लिए जो आप वर्तमान स्रोत में सूचित कर सकता है, उनकी पीढ़ियों में जो आते हैं प्रेरित कर सकता है, उनको भविष्य में लाभ पहुँचा सकता है, इन सबकी जानकारी प्राप्त की जा सकती है इसके द्वारा। तो देखिए जो इसके संग्रहालय या आप कह सकते हैं म्यूजियम के जो प्रालेखन के महत्वपूर्ण बिंदु जो निम्नलिखित होते हैं, इंपॉर्टेंट पॉइंट, जैसे कि हमने ऊपर आपको बताया उसका अभिलेख का, तो इसी टाइप से देखिए फर्स्ट पॉइंट है अधिग्रहण। तो इसमें देखिए दस्तावेजकरण अधिग्रहण के बिंदु पर शुरू होना चाहिए। जब किसी वस्तु को पहली बार संग्रहालय के संग्रह में जोड़ा जाता है जिसमें रिकॉर्डिंग जानकारी शामिल है, जैसे कि वस्तु का स्रोत, स्थिति और कोई संबंध, ऐतिहासिक या सांस्कृतिक संबंध। मतलब कि कोई भी सामग्री होती है जो कि म्यूजियम में लाई जाएगी उसके बारे में एक अच्छी तरह से रिकॉर्ड तैयार की जाती है कि उसमें उसके स्रोत क्या है, उसकी स्थिति क्या है, उसके किससे संबंध है, ऐतिहासिक क्या है और सांस्कृतिक क्या है, संबंध क्या है, उन सब के बारे में जानकारी प्राप्त करके उसको अधिग्रहण किया जाता है, अपने अंदर लिया जाता है। सेकंड पॉइंट है इसका सूची बनाना। एक बार वस्तु प्राप्त हो जाने के बाद इसे संग्रहालय के डेटाबेस में सूचीबद्ध किया जाना चाहिए। इसमें एक विशेष पहचानकर्ता निर्देशित करना और वस्तु के भौतिक वितरण, इतिहास और किसी भी प्रासंगिकता स्रोत या संरक्षण डेटा सहित वस्तु के बारे में विशेष जानकारी दर्ज करना शामिल है। मतलब सूचीबद्ध करना मतलब किसी भी वस्तु को जब आप म्यूजियम में लेके आएंगे तो वहाँ पर रखने के लिए आपको एक डेटा बनानी होगी कि इस वस्तु को कहाँ से प्राप्त किया गया, उसमें क्या-क्या पहचान है, उसके इतिहास के बारे में, उसके संरक्षण डेटा के बारे में, सभी कुछ एक रिकॉर्ड के जरिए उसे बना के रखा जाता है। ठीक है। थर्ड पॉइंट है संरक्षण। संग्रहालय संग्रहों के संरक्षण के लिए प्रलेखन भी महत्वपूर्ण है। किसी वस्तु पर किए गए किसी, किसी भी उपचार या मरम्मत के साथ साथ उपचार से पहले और बाद में उसकी स्थिति का रिकॉर्ड रखा जाना चाहिए कि कोई भी वस्तु आप लेके आ रहे हो उसमें कुछ भी मरम्मत, एक मूर्ति लेके आए, अगर कोई छोटी मोटी भी आपने उसमें काम कर दिया, किसी के हाथ टूटे, किसी का पैर, तो उसमें मरम्मत कर दिया तो उसकी जांच करेंगे, उसको रिकॉर्ड बना के रखना होता है। ठीक है। जो इसका फोर्थ पॉइंट है ऋण और प्रदर्शनी। जब वस्तुओं को उधार या प्रदर्शित किया जाता है तो उनके आंदोलन और को टैग करने और उनकी सुरक्षा वापसी सुनिश्चित करने के लिए दस्तावेजकरण आवश्यक है। उसमें उधारकर्ता के बारे में रिकॉर्डिंग, वितरण, ऋण का स्थान और कोई विशेष हैंडलिंग या प्रदर्शन आवश्यक शामिल है। मतलब कि किसी भी चीज़ के बारे में जो ऋण होता है या किसी चीज़ को हम खरीदते हैं, उनके जो आंदोलन, उनके टैक्स होते हैं, उनके बारे में उसकी वा, वापसी सुरक्षा को सुनिश्चित करने के लिए हमें एक दस्तावेज़ की आवश्यकता होती है, जो कि हम लिखते हैं कि वहाँ पर हमने इसको कहाँ से लिया था, कहाँ से प्राप्त किया था, और जो उधारकर्ता के बारे में लिखते हैं कि कहाँ से इसके रिकॉर्ड के वितरण, उसके ऋण के स्थान कि कितने पैसे में कितने में उधार में लिया गया, सभी की आवश्यकता होती है, ठीक है। और इसी का फाइव पॉइंट है। जो इसका फिफ्थ पॉइंट है निपटन। यदि किसी वस्तु का संग्रह से हटा दिया जाता है तो चाहे बिक्री, हस्तांतरण या बाहरीकरण के माध्यम से पारदर्शिता और उत्तरदायित्व बनाए रखने के लिए दस्तावेजकरण आवश्यक है। इसमें निपटान का कारण, बिक्री या हस्तांतरण की विधि और किसी भी संबंध, कानूनी या नैतिक विचार को दर्ज करना शामिल है। मतलब कि कोई भी वस्तु को निपटान मतलब वहाँ से हटाया जाता है तो उसके बारे में जानकारी लिखा जाएगा कि इसका विचार क्या है, नैतिक क्या है, कानूनी क्या है, जो इसको यहाँ से बिक्री को क्यों हटाया जा रहा है, इनके निपटारे के बारे में सब कुछ वहाँ रिकॉर्ड रखा जाता है, ठीक है। तो तो गाइस इस क्वेश्चन का निष्कर्ष आप देख सकते हैं, जो कि आपके पेपर में काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है निष्कर्ष लिखना। तो देखिए क्या लिखेंगे। दस्तावेजकरण, अभिलेखागार और संग्रह दोनों में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। इन संस्थाओं को सांस्कृतिक विरासत को संरक्षित करने और साझा करने में अपनी मिशन को पूरा करने में समझ बनाता है। प्रलेखन और संग्रह प्रबंध को प्राथमिकता देना जारी रखते हैं। अभिलेखागार और संग्रह आने वाले वर्षों के लिए जनता को प्रेरित और शिक्षित करना जारी रख सकते हैं। तो गाइस यहाँ पर क्वेश्चन फाइनली खत्म हो चुका है। तो इसमें यही बताया इन दोनों के माध्यम से जो आपकी सांस्कृतिक विरासत होती है उनको संरक्षित रखा जा सकता है और जो आने वाली जनता है उनको प्रेरित किया जा सकता है, उनको शिक्षित किया जा सकता है, उनके बारे में उनको बताया जा सकता है। तो फाइनली क्वेश्चन खत्म है। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन विद आंसर खत्म है। नेक्स्ट क्लास चाहिए तो कमेंट बॉक्स में मैसेज कीजिएगा। और ये सभी वीडियो Exam से पहले एक से दो बार शुरू से जरूर देखिएगा, जितनी भी क्लासेस हमने अपलोड की है जो कि आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो वीडियो को शेयर कीजिए। Thank you.